स्वागदे दोस्तों आप सभी को टिकिराच यूटुब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy Note 10 या फिर किसी भी Samsung Mobile में यदि आपका network का problem आ रहा है नेट्रोक आपका काम नहीं कर रहा है नेट्रोक शो नहीं होता है या फिर network से related आपका जितना भी problem है उसे आप कैसे fix कर सकते इस वीडियो में मैं आपको step by step guide बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रही है और साथी साथ चैनल को subscribe करके bell icon को भी दबा दीजिगा और दोस्तों यहां पर यदि आप online पैसे कमाना चाहते तो वीडियो description link चेक आउट कर सकते तो दोस्तों चलिए बिना देर की होई शुरू करते तो दोस्तों यहां पर क्या होता है कि हमें बहुत बार क्या होता है कि हमें अपना samsung mobile पे network शो नहीं होता है network से काम नहीं करता है वोल्टी सपोर्ट नहीं करता है और हम जब कोल करते तब कोल कनेक्ट सही से नहीं हो पाता है तो यहां पे network से related बहुत सारा problems जो हमें अपने samsung mobile में देखने के लिए मिलता है तो दोस्तों इससे solve करने के लिए मैं आपको यहां पे कम से कम 3-4 solution बताऊंगा जिसके मदद से आप अपना problem को definitely solve कर सकते हैं देखे दोस्तों सबसे पहले तो आपको जाना है अपने mobile का settings पे settings पे चले जाएगा उसके बाद में आपको सबसे पहले connection का option मिलेगा connection के ओपर click किजेगा और यहां पे आपको sim card manager मिलेगा उसके ओपर click किजेगा और यहां पे यह आपका dual sim है तो जो भी sim में आपको problem आ रह है जिसके आप देख सकते हो LTE 3G 2G auto connect 3G 2G LTE only तो यहां पर आपको select करना है LTE 3G 2G auto connect ठीक है तो यह आपको connect करके रखना है यह आप 3G 2G connect करके रखते हो तो आपका mobile यह वोल्टी है तो क्या होता है कि आपका यहां पे network सहीशे काम नहीं करेगा तो आपको यहां पे LTE 3G 2G auto connect select करना है उसके बाद में simply आप वापस चले जाए और वापस बेक जाने के बाद में दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है और एक बार आपको वापस चले जाना है और यहां पे आपको जाना है दोस्तों mobile network पे mobile network पे जाने के बाद में दोस्तों यहां पे आप देख सकते SIM1, SIM2 तो यहां से भी आप जो है, वो select कर सकते हैं, और यहां पर आपको Volte E यह आपको enable रखना है, और इसके बाद में simply दोस्तो आपको फिर से connection पे जाना है, और connection पे जाने के बाद आपको दुबारा से mobile network पे आना है, और यहां पे दोस्तों आपको network operators दिखाए दे रहा है, simply यहां पे click किजगा, और दोस्तों यहां पे आपको दो option दिया जाता है, आपका network की use करने के लिए, ठीक है, एक हो गया automatically और दूसरा हो गया manually, अब यहां पे दोस्तों आपको जो preferable है, वो जो है, आपका यहां पे automatically के select कीजगा, और select करने के बाद में यहां पे ok कर दीजे, ok करने के बाद में कुछ देर बाद जो है, आपका network चला जाएगा, और दुबार से आजाएगा, ठीक है, तो उसके बाद में आपका problem solve हो जाना चाहिए, यदि आपका already automatically है, तो आप manually select कीजगा, manually select करने के बाद में, आपका mobile, जितना भी नजदी के आपका tower है, वो यहां पे detect कर लेगा, आपका जो भी network है, वो show करेगा, तो manually select करके आप जो है, अपना network को set up कर सकते हैं, लेकिन वो ज्यादा देर तक नहीं चलता है, ठीक है, क्योंकि जहां तक automatically select नहीं होगा, तो वो manually ज्यादा तक सही से न नहीं होता है, तो दोस्तों मैं आपको suggest करूँगा, कि एक बार आप जो है, अपना mobile का network में जाके sim card में चले जाए, और sim card को एक बार आप बंद कर दीजेगा, ठीक है, आपका sim card को एक बार आप यहां पे बंद कर दीजे, तो यह बंद करने के बाद में mobile को एक बार switch off कीज आपका problem solve हो जाना चाहिए, ठीक है, यह तीन solution करने के बाद में definitely आपका problem solve हो जाना चाहिए, by any chance दोस्तों यह दिए आपको फिर भी network से related problem आ रहा है आपके mobile में, तो simply आप अपने mobile का settings पे चले जाए, और यहां पे दोस्तों देखिए, last take option बचा है, जो कि यहां पे आपको install या फिर last update यहां पे download and install पे click किजएगा, और यहां पे आपका software update check होगा, ठीक है, कभी-कभी क्या होता है, कि हमारे अपने handset पर क्या होता है, कि हमें problems निकल जाता है, तो इसलिए company जो है network से related काफी कुछ नया लाता है, काफी कुछ नया feature लाता है, ताकि हमारा network सही से काम कर पाए, तो इसलिए यदि आपका system आपको update मांगता है, तो आपको यहां पे update कर लेना है, क्योंकि मेरा यहां पी already updated है, तो मुझे updated करने का जरूरत नहीं है, ठीक है, यहां आप कर सकते हैं दोस्तों, और दोस्तों यहां पे देखिए दोस्तों last एक बचता है, यह software update करने के बाद में आपका problem solve हो जाएगा, लेकिन यह last option है, अब दोस्तों यह सारा कुछ करने के बाद में भी problem आपको फिर भी show होता है, तो आपको मैं lastly suggest करना चाहूंगा, कि आप अपने network operator से बात कीजेगा, कभी-कभी क्या होता है, कि उनके तरफ से server down होता है, या फिर उनके त सकता है, वो case में तो आपको technician को visit करके आपको mobile दिखाना होगा, ठीक है, तो यह था दोस्तों completely solution, उमीद करता हूँ कि आपको video पसंद आया होगा, thanks for watching.